हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक इन वाई चैनल हितन्स लोग ऑफिस है तो फ्रेंट्स 30 इजी रेशिपी फूर बॉइस चैलेंज में आज एक बहुत टॉफ लेकिन इजी रेशिपी है जो है पराथे बॉइस के लिए पराथे गोटी ठेपला बनाना बहुत टॉफ है लेकिन फ्रेंट्स सच में वह एक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन कप गेहों का आटा लिया है और उसमें आडी चमश नमक और आडी चमश जीरा पाउडर डालके दो चमश तेल डालके उसमें जरूरत क हिसाब से पाने डालते हुए आटा गुनना है आटा ना तो कड़ेखोना चाहिए और नहीं सब्स इतना है और आटा गुनने के बाद उसको पांच मिल्ट रस देना कर दोलियो नहीं, जर अब में बादी आटा झाने झाटा परें साज्सर नहीं मैं और आटा थार अटाब ऑ्राटा रटा आटा आटा बना आटा पांटाब आटा उसमें आटाग साने पाम आप देख सकते हो आटा बहुत अची तरह से बढ़ गया है तो उसमें एक चमच देल डालके उसको पांच मिनित तक रास दिना तो फ्रेंज अभी सेकंड प्रोसेस है पराथे बेलने की पराथे बेलना भी काफी इसी है तो पराथे बेलने के लिए आटे का पीरा बना के इस पर थोड़ा सुखा आठाल डालकर आपको बे बेलते ताइम इतना ध्यान रखना है कि आप रोटी की कॉर्णर पर बिलन लगाने और बस दीरे दीरे बिलन चलाते जाओ और रोटी गोल बन जाए अब बनी हुई रोटी को स्लो फ्रेंपे टर्वर पर सेकनी है और बाद में उसमें थोड़ा से तेल डालके इस एक दिन है तो फ्रेंपे एक्टम सौफ पराथे लेवी है आज से प्रेंपे टर्केम जाओे गालके अर्माने जाओे लेगा आए परी कमाए बनी है इस एक दोटी को स्लोटी पराद में लगा में आए प्रेंपे जा फ्रेंपे लिए आचे व्रेंगी है कर अजब भोगी है झाल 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 तो कल मिलते हैं एक और नई रेसिपी के लिए अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, कॉमेंस कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए इतना इस ब्लोग आफिश है